SureShot Formula के यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। हमारे चैनल को सब्सक्राइब का बटन दबा के सब्सक्राइब करें और घंटी को दबा के सेव करें रेगुलर अपडेट्स पाने के लिए।
सरस्वती नमस्तुभ्यं वरदे काम रूपिणी विद्यारंभम करिष्यामि सिद्धिर्भवतु मे सदा। ओम जय मां सरस्वती। नमस्कार दोस्तों, SureShot Formula dot com में आपका स्वागत है और आप हमारा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। 25 जून 2022 का दिन है, शाम के सात बजकर आठ मिनट हो रहे हैं। दोस्तों शनिवार है, वीकेंड है और आपको पता है वीकेंड समय होता है हमारे वीकली एनालिसिस का। और ये वीकली एनालिसिस कोई ऐसी वैसी हवाबाजी नहीं, ये हर एक बात हम चार्ट के ऊपर करते हैं, तथ्यों के आधार पर करते हैं और मार्केट को एक रेंज में बांधने की कोशिश करते हैं कि भाई ये यहां तक जाएगी, यहां तक जाएगी, ना इससे ऊपर जाएगी ना इससे नीचे जाएगी। हम एक रेंज जो आपको देते हैं 90% टाइम्स मार्केट में वो सही निकलती है। लेकिन दो दिन तो हम वीडियोस बना देते हैं, रेंज दे देते हैं, बाकी दिन क्या, बाकी हम आप तक लेवल्स कैसे पहुंचा सकते हैं, आप कैसे हमारे लेवल्स जान सकते हैं, कैसे इंपॉर्टेंट अपडेट्स प्राप्त कर सकते हैं, इसके लिए हमने बनाया है ये टेलीग्राम चैनल जिसका नाम है SureShot Formula फैमिली। दोस्तों ये कमाल का चैनल है जहां पर इवेंट्स, अपडेट्स, इंफॉर्मेशन, डेटा क्या आने वाला है, कई बार चार्ट क्या कह रहा है, क्या इंडिकेशन दे रहा है, मार्केट ऊपर जा सकती है, नीचे जा सकती है, इस तरह के व्यू पॉइंट्स मैं शेयर करता रहता हूं। और पिछले कई दिनों से मैं ये लगातार टेलीग्राम पे पोस्ट कर रहा हूं कि कुछ भी बाय मत करना, कुछ भी का मतलब कुछ भी बाय मत करना। मैंने देखा है कई लोग इस तरह की बातें करते हैं कि वो मार्केट को चलाते हैं, वो मार्केट के मुखिया हैं, वो मार्केट के पिता हैं। मैं सोचता हूं कभी-कभी कि मेरे पास एक गाड़ी है फोर्ड इको स्पोर्ट, मेरे से वो गाड़ी भी उतनी सही से नहीं चलती तो मैं मार्केट को कैसे चलाऊं। हाँ, एक काम मैं करने की कोशिश करता हूं, वही काम आप भी करिए। जो ट्रेंड है उसको समझिए, उसको अपनी एनालिसिस से, अपनी रिसर्च से मिलाइए और कोशिश करिए उस ट्रेंड के हिसाब से मार्केट में काम करने की। अगर आपको लगता है कि ये ट्रेंड प्रिवेल कर रहा है, ट्रेंड कंटिन्यू है, आपके जो एनालिसिस है, आपकी जो स्टडी है उससे वो मैच कर रहा है, तो उस ट्रेंड को फॉलो करिए, अदरवाइज मार्केट को अवॉइड करिए। इसके अलावा और कोई भी तरीका नहीं है कंसिस्टेंट प्रॉफिट करने का।
80 से 90 परसेंट टाइम्स ट्रेडर्स वो ट्रेड कर लेते हैं जिसके बारे में वो श्योर नहीं होते, या जो वो उनकी एनालिसिस से, उनके थॉट प्रोसेस से मैच नहीं करती। उसमें चांसेस लॉस के ज़्यादा होते हैं, प्रॉफिट के कम होते हैं, या वो फोमो में आके ट्रेड कर लेते हैं, या वो एंजाइटी में आके ट्रेड कर लेते हैं। ये सारी चीज़ें नेगेटिव हैं। सबसे ज़रूरी याद रखिए, एक गुरु मंत्र है मेरा, वो मैं हमेशा कहता हूँ, टेलीग्राम पे, यूट्यूब पे, ट्विटर पे, हर जगह मैं ये बात कहता हूँ, 90% वेट, 10% ट्रेड। एंड एक इंपॉर्टेंट चीज, when there is a doubt stay out. जब भी आपके मन में शंका हो, डबल वैमी हो, क्लैरिटी ना हो, ट्रेड मत करिए। बहुत सिंपल तरीका है अपने आप को बचाने का। और <coughs> ट्रेड ना करके अगर आपकी बात सही हो तो खुश होइए, फ्रस्ट्रेट मत होइए। क्योंकि कई बार क्या लगता है यार हमने ट्रेड नहीं करी, हम डाउट में थे, लेकिन जो हमने सोचा वही निकल गया। और 90% टाइम यही होगा कि आप ट्रेड नहीं करोगे ना तो जो आप सोचोगे वही होगा। क्यों होगा? क्योंकि एक आग के ऊपर बैठने की परिकल्पना करना और एक उस पर बैठ जाना, दोनों में फर्क होता है। तो परिकल्पना में कई बार क्या होता है, वो एंजाइटी नहीं होती, वो जल्दबाजी नहीं होती जो आपकी एक्चुअल ट्रेड में होती है। परिकल्पना में तो आपने कहा जी हमें गोल्ड सेल करना चाहिए था इक्यावन हजार पे, और ये तो लग रहा है कि कम से कम पचास हजार तक जाएगा, और पचास हजार चार सौ आ गया, तो ये परिकल्पना है। बट जैसे ही आपने इक्यावन हजार पे सेल किया, वो इक्यावन हजार एक सौ पचास चला गया, दो सौ चला गया, अब आपके अंदर एक डर पनपने लगा जो आपकी एक्चुअल एनालिसिस को धीरे धीरे खाता जाएगा, और फिर वो जैसे ही कॉस्ट पे आया, उससे नीचे आया, आप उससे निकल जाएंगे। तो इसलिए जब डाउट हो तो ट्रेड मत करिए, और जब कॉन्फिडेंट हो तो मत डरिए। ये गुरुमंत्र है, इसको याद रखिए। दोस्तों बात करते हैं चांदी की। <coughs> एक और चीज देखिए, हार जो, जो, जो लॉस लेता है वो पैसा गवाता नहीं, ये समझिए, और जो लॉस नहीं लेता वो पैसा कमाता नहीं। ट्रेडिंग हमेशा एनालिसिस और स्टॉप लॉस के साथ करिए। टारगेट क्लियर ना हो तो चलेगा, स्टॉप लॉस बिल्कुल क्लियर होने चाहिए। SILVER, पहले हेडिंग पढ़ते हैं, बायर्स संभल जाओ, फिर मत कहना बताया नहीं था, अब बचना मुश्किल है। क्यों? देखिए बाइंग में मेरे पास पूरे हफ्ते सर क्या वापस सत्तर हजार का रेट दिखेगा, क्या वापस अड़सठ हजार का रेट दिखेगा, क्या वापस सड़सठ हजार का दिखेगा, सर GOLD तो अभी भी इक्यावन हजार है, SILVER पैंसठ हजार से ऊपर होना चाहिए, सर क्या हम SILVER में निकल पाएंगे, क्या हम एवरेजिंग कर लें, ये क्वेश्चंस आ रहे हैं। उन सबको मैं केवल एक बात बताता हूं, लोगों ने GOLD के चार्ट को देखकर SILVER में दबादब बाइंग करी। भाई GOLD इक्यावन बावन हजार पे रुक गया था, GOLD <coughs> नीचे से थोड़ा ऊपर आ गया, वहां के लेवल पे गया नहीं, तो लोगों को लगा SILVER गिर गया है, SILVER भी सत्तर इकहत्तर हजार आ जाएगा, इसको बाइंग कर लो। तो लोगों ने GOLD के चार्ट को देखकर SILVER में बाइंग करी, अब वो सब फंसे हुए हैं।
और अभी भी कई सारे फोन्स ऐसे आते हैं जो पैंसठ, छियासठ, सड़सठ हजार की बाइंग में फंसे हुए हैं और अच्छे खासे उन्होंने अपनी कैपेसिटी को वहां पे एग्जॉस्ट कर दिया। एक होता है कि हम ट्रेड कर रहे हैं, थोड़ी थोड़ी ट्रेड कर रहे हैं, लेकिन एक होता है कि आपने दो दो सौ पॉइंट पे एवरेज कर लिया, आपकी चार लॉट की <coughs> कैपेसिटी थी और आपने अड़सठ हज़ार से शुरू किया और सड़सठ हज़ार छः सौ पे उसको ख़त्म कर दिया जल्दबाजी में। ये सबसे बड़ी गलती है। पहले तो आप हायर लेवल पे ट्रेड कर रहे हो तो हमेशा जो अपने लॉट्स हैं वो कम रखो, स्टार्टिंग हमेशा हम्बल करो एंड एंड हमेशा हाई करो। लेकिन लोग स्टार्ट हमेशा हाई करते हैं और एंड हमें हम्बल होने के लिए कुछ बचता ही नहीं है, उनका कंबल बन जाता है उसमें। तो चलो कहानी हो गई बहुत, अब बात करते हैं थोड़ा चार्ट की। देखिए अगर आप पूरे SILVER में सारी डिलीट कर देते हैं स्टडी, एक बहुत सिंपल सी चीज को देखने की कोशिश करिएगा जो मैंने पिछले हफ्ते भी आपको बताई थी। अगर एक, एक लाइन आप ड्रॉ करना चाहें इस तरह की, तो आप देखेंगे कि कभी भी SILVER इसके ऊपर निकल के सस्टेन नहीं कर पाया। ये, ये देखिए बहुत सिंपल कैलकुलेशन, कोई भी रॉकेट साइंस नहीं है, मार्केट रॉकेट साइंस नहीं है, लेकिन लोग उसको या तो सही तरीके से समझना नहीं चाहते और अगर समझ भी लेते हैं तो उसको सही तरीके से फॉलो नहीं करना चाहते। मैं आपको ये सिंपल एक लाइन में मैंने बता दिया, ये है मेरा एसएल, उसके नीचे मेरा ये है एक रेजिस्टेंस। जब तक मेरी चांदी इसके ऊपर बंद नहीं होगी, इस रेजिस्टेंस में नहीं जाएगी, और इसके ऊपर जब तक बंद नहीं होगी तब तक मेरे फाइनल। मैंने आपसे पिछली बार जब बात हुई थी इकसठ हजार सात सौ नब्बे का एक बहुत क्लियर रेजिस्टेंस दिया था। जाइए मेरे वीडियो को देखिए, देखिए मेरी बातों पे मत जाइए, मैंने गलत कहा सही कहा क्या कहा, मैं क्या क्लेम कर रहा हूं, मेरे वीडियो को देखिए, हर हफ्ते की एनालिसिस को देखिए, देखिए मैंने क्या लेवल दिए थे, देखिए उन्होंने मार्केट में क्या किया है, उसके बाद ये परखिए कि जो मैं कह रहा हूं वो सही है या गलत है। तो बहुत सिंपल सी चीज है, इन दो रेजिस्टेंस को याद रखिए और इस रेंज को याद रखिए। बस नीचे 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 केवल एक बात बोलूंगा और बात कह के अपनी बात खत्म कर दूंगा, कोई लंबी कहानी नहीं। आपके लिए एक रामबाण निकाल रहा हूं, दुनिया बाइंग में फंसी हुई है, रामबाण दे रहा हूं बस। ये ब्रेकडाउन हो जाए तो भग जाइयो, ये ब्रेकडाउन हो जाए तो भग जाइयो। अगर इसके नीचे वीकली क्लोजिंग मिल गई तो जो मैंने पिछले हफ्ते आपको टारगेट दिया है अड़तालीस हजार का, फिर अट्ठारह डॉलर कोई रोक नहीं सकता। अभी इक्कीस डॉलर के आसपास मार्केट चल रही है।
ये वाला लेवल नहीं टूट, देखो इतना मुश्किल नहीं है, करके तो देखो यार, एक बार प्रैक्टिस तो करो, क्या दिक्कत है, प्रैक्टिस के तो पैसे नहीं लग रहे ना, प्रैक्टिस तो करो जो मैं बोलता हूं। अरे करत करत अभ्यास ते जड़मती होत सुजान, रसरी आवत जात ते सिल पर परत निशान। जब आप प्रैक्टिस करते हो तो आपको सीखने के लिए मिलता है कुछ नया, और क्या गलतियां थी उनको आप सुधार सकते हो। जब प्रैक्टिस ही नहीं करोगे तो ये एक लेवल है जिसको मार्केट होल्ड करनी चाहिए। ये टूट गई, इसके नीचे सस्टेन कर गई तो भाई साहब फिर जैसे ये हवा कैंडल देखिए आपने, हवा कैंडल, इसको हवा कैंडल कहता हूं मैं, बस वैसे ही एक हवा कैंडल बनेगी और एक सिंगल कैंडल जो इस तरह की आपको देखने के लिए, चांदी के लिए ये तो चल नहीं रही है, चांदी का ये वो नहीं है, तरीका नहीं है। छः छः हजार पॉइंट, आठ आठ हजार पॉइंट चांदी चलने वाली है, पाँच पाँच हजार पॉइंट GOLD, दो हजार पॉइंट चलने वाला है। इनको पता नहीं पिछले दो महीने में कौन सा इंजेक्शन लग गया है कि तीन सौ पॉइंट, चार सौ पॉइंट चलने में, एक दिन में पाँच सौ, सात सौ पॉइंट चलने में चांदी को नानी याद आ जाए। और चलता कैसे है ये देखो, अगर आप इसकी रेंज देखोगे तो मैं आपको दिखाता हूं कैसे चलता है चांदी, क्यों कंफ्यूजिंग हो जाती है कई बार। देखो दूर से देखने में तो सब कुछ लगता है बड़ा आसान है, लेकिन मार्केट चलती कैसे देखो, ये एकदम से इसने लो बनाया, इसको थोड़ा सा बड़े में देखते हैं अदरवाइज देखो एकदम से लो बनाया and within no time market recover कर गई। और अगर किसी ने यहां पे टारगेट नहीं लगाया होता या ऑर्डर नहीं लगाया होता, जब इस तरह के लोज बन जाते हैं और मार्केट उनको डिफेंड कर लेती है तो दो ही तरीका है, अगर ये लो टूट गया तो मार्केट की लग जाएगी, लेकिन अगर ये लो सस्टेन कर गया तो उसके अपोजिट साइड वाले की लग जाएगी। अब SILVER में जो सिचुएशन मैंने आपको बताई है, जो लेवल्स मैंने आपको बताए हैं, वो ध्यान रखना। और BUYER'S के लिए मैं फिर बता रहा हूं, ऊपर में भैया किसी भी तरह से, किसी भी तरह से बासठ हजार सात सौ तोड़वाओ, उसके ऊपर सस्टेन करवाओ, तभी जो फंसे हुए लोग हैं उनको मौका मिलेगा, नहीं तो इतने मोटे लॉस में पोजीशन काटोगे। ये लाइन मेरी याद रखना। और मैं कुछ भी कहता हूं तो हवा में नहीं कहता, जो मुझे दो साल चार साल, मैं कोई ये कुकुरमुत्ते की तरह उगा हुआ नहीं हूं कि अभी, अ, एक महीने दो महीने हुए हैं, आज पंद्रह साल हो गया मुझे। मैं फिर से एक बात रिपीट कर रहा हूं, अगर ये लेवल नहीं कटवा पाए, बासठ हजार सात सौ के ऊपर मार्केट नहीं बंद हुई, तो ये जो लेवल्स नीचे जो ऊपर में अड़सठ हजार सत्तर हजार में फंसे हुए हो ना, समय लगेगा, बहुत समय लगेगा। और कहीं अगर इसने बातों बातों में ये काट दिया, जो ये वाली ब्रह्म लाइन बना दी है मैंने, इसको थोड़ा और देखो मोटा करता हूं, इसको क्या कहेंगे, लक्ष्मण रेखा, लक्ष्मण रेखा। अगर SILVER ये लक्ष्मण रेखा पार कर गई तो फिर समझिए कि काम जो है वो खत्म ही हो जाएगा इसका। और ये मैं डरा नहीं रहा हूं, मैं कभी नहीं डराना चाहता, लेकिन कुछ चीजों को कंसील नहीं कर सकते आप। The information should be provided in its actual form without being alterated in any biased form. Simple. Information तभी सही है, तभी फायदेमंद है जब आप उसको उसके राइट फॉर्म में पहुंचाओ यूजर तक। तो ये एक सिंपल लेवल्स हैं, कोई रॉकेट साइंस नहीं है, इसको ध्यान रखो। एक दो चीजें और बता दूं मैं आपको। ये देखो यहां पर, ये बार बार मैं अभी क्या कहूं, मैं सबको बताता हूं, कई लोग बात मानते हैं, कई नहीं मानते हैं। ये जो लाइन है, ये वाली लाइन बड़ी इंपॉर्टेंट है, ये याद रखना। ये तो सब छोटे भैया हैं उसके, लेकिन ये लाइन इंपॉर्टेंट है इसकी, ये वाली लाइन इंपॉर्टेंट है। इसको बोलते हैं 50 डे, और उसके बाद ये है 200 और ये है 100। तो 100 की बात बाद में करेंगे। दूसरी बात, हम यहाँ पर भी वही सपोर्ट की बात कर लेते हैं। एक तो ये छोटे मोटे भैया लोग हैं, बट मेरा मेजर सपोर्ट आता है इस कैंडल से, ठीक है। तो ये है कहानी चांदी की। घबराना मत, मैं हूँ साथ में, जहाँ ज़रूरत होगी वहाँ मैं आपको गाइड करूँगा। देखो, छोड़ूंगा मैं किसी को नहीं, ना क्लाइंट को ना फॉलोअर को, जो मेरे साथ कई सालों से हैं। मैं मानता हूँ कि <coughs> कई बार हम जो चाहते हैं वो हमें नहीं मिलता, वो सबको नहीं मिलता, मुझे भी नहीं मिलता, कई जगहों से नहीं मिलता। मैं तो एक आ, वो हूँ, सर्विस प्रोवाइडर हूँ, जो बहुत हमारे घनिष्ठ हैं, जो अपने हैं। जैसे कई बार पति को पत्नी से नहीं वो मिलता जो अभिष्ट होता है, पत्नी को पति से नहीं मिलता, माँ को बेटे से नहीं मिलता, बाप को बेटे से नहीं मिलता, बेटे को बाप से नहीं मिलता। बात थोड़ी बड़ी है लेकिन ये सच्चाई है। तो चाहत हमेशा रियलिस्टिक रखो, कम रखो, हमेशा वो एक्सीड करेगी। अदरवाइज अगर पहले से ही बहुत ज़्यादा चाह लोगे तो फिर अगर कुछ मिलेगा भी ना तो उसको मज़ा नहीं ले पाओगे उसका, और मज़ा बहुत ज़रूरी है। और हमारे राहुल जी ने कहा था ये मज़ा मैं भारत के हर इंसान को देना चाहता हूँ। Come back to the point. तो ये है दोस्तों इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस। आपको पता है इस सीरीज का तीसरा वीडियो क्या होता है, मंडे को क्या होगा GOLD SILVER में, वो भी बताऊंगा। ये वीकली एनालिसिस अगर अच्छी लगी हो तो इसको लाइक, शेयर, सब्सक्राइब जरूर करना, ज्यादा से ज्यादा लाइक करो। टेलीग्राम पे मुझे ज्वाइन कर लो, डेली पॉसिबल नहीं हो पाता, दो मैं फिर सीरीज स्टार्ट करने की कोशिश करूंगा डेली की, लेकिन पॉसिबल नहीं हो पाता। आप टेलीग्राम पे मुझे ज्वाइन कर लो, SureShot Formula फैमिली ये मेरे चैनल का नाम है। और, और और एक सबसे इंपॉर्टेंट, सबसे बड़ा गुरु मंत्र, मार्केट में जिस तरह की कंडीशन चल रही है इस समय पैसे बनाने से पैसे बचाना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। कैपिटल बच गई तो ट्रेडिंग होगी, कैपिटल नहीं रहेगी तो कुछ भी नहीं होगा। ये था आज का वीडियो चांदी के ऊपर। और भी कई सारे वीडियोस आएंगे, लेकिन आएंगे तभी जब मुझे मिलेगा आपका खूब सारा support. Like, share, subscribe, bell icon का बटन दबा दीजिए ताकि इसी तरह का कंटेंट मिलता रहे। बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।